हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूं कि स्वस्थ होंगे। मैं आदर स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Rojgar Way में। दोस्तों, आपकी तैयारी को बेहतर से बेहतरीन बनाने के लिए निरंतर चल रहे हिंदी के 20 अति महत्वपूर्ण प्रश्न के श्रृंखला का यह सातवां अति महत्वपूर्ण सीरीज है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला प्रश्न दोस्तों, अंडे का शहजादा, अंडे का शहजादा का अर्थ है। ऑप्शन ए अनुभवहीन व्यक्ति, ऑप्शन बी कमजोर व्यक्ति, ऑप्शन सी चालाक व्यक्ति या ऑप्शन डी अनुभवी व्यक्ति। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अनुभवहीन व्यक्ति। इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों अनुभवहीन व्यक्ति। इसको चलिए दोस्तों वाक्य में प्रयोग करके भी हम लोग देख लेते हैं। जैसे कि वाक्य बनता है, मुझे पता है कि तुम किसी की सिफारिश से ही इस काम में लग गए, वरना तो तुम अंडे का शहजादा हो। ठीक है दोस्तों, अगले प्रश्न की तरफ बढ़े हम। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या दो, दिए गए शब्द का पर्यायवाची शब्द ज्ञात करें। दिए गए शब्द का पर्यायवाची शब्द ज्ञात करें। कुसुम, कुसुम शब्द क्या दिया है? कुसुम। इसका पर्यायवाची बताना है। ऑप्शन ए प्रसून, ऑप्शन बी कंटक, ऑप्शन सी कुर्म, ऑप्शन डी गुहा। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा option number option number A Prasoon. कुसुम का पर्यायवाची सही पर्यायवाची है प्रसून। अन्य विकल्प जैसे कि कंटक का कांटा का पर्यायवाची है, कुर्म कछुआ का पर्यायवाची है और गुहा गुफा का पर्यायवाची है। ठीक है दोस्तों, तो कुसुम का पर्यायवाची हो जाएगा प्रसून। ठीक है दोस्तों, अगले प्रश्न की तरफ बढ़े हम। तीसरा प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है? निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है? वाक्य देखें, चार ऑप्शन के रूप में दिया है। ऑप्शन ए सोदाहरण सहित उत्तर दीजिए, ऑप्शन बी कृपया मेरी प्रार्थना स्वीकार करें, ऑप्शन सी दोनों भाई परस्पर लड़ पड़े, या ऑप्शन डी मैंने गृह कार्य कर लिया। दोस्तों सही उत्तर है इसका सोदाहरण सहित उत्तर दीजिए। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा सोदाहरण सहित उत्तर दीजिए। इस वाक्य में पुनरुक्ति दोष हुआ है। शुद्ध वाक्य इसका होगा उदाहरण सहित उत्तर दीजिए या सोदाहरण उत्तर दीजिए। ठीक है दोस्तों, फिर से सुनेंगे शुद्ध वाक्य क्या हो जाएगा इसका, उदाहरण सहित उत्तर दीजिए या सोदाहरण उत्तर दीजिए। इसमें गलत क्या हुआ है? इसमें पुनरुक्ति दोष हो गया है। पुनः इसको सुधारण सहित उत्तर दीजिए, यह गलत है। ठीक है दोस्तों, अगले प्रश्न की तरफ बढ़े हम। चौथा प्रश्न हमारा कहता है, निम्नलिखित में से एक प्रत्यक्ष का विलोम नहीं है। इनमें से कौन प्रत्यक्ष का विलोम नहीं है दोस्त? ऑप्शन ए अप्रत्यक्ष, ऑप्शन बी गुप्त, ऑप्शन सी सृष्टि, ऑप्शन डी प्रच्छन्न। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सृष्टि, क्योंकि प्रत्यक्ष का विलोम सृष्टि नहीं है। बाकी अन्य सभी विकल्प प्रत्यक्ष का विलोम शब्द हैं। सृष्टि शब्द का अर्थ होता है निर्माण। सृष्टि का अर्थ होता है दोस्तों निर्माण। ठीक है दोस्तों, इसलिए सृष्टि इसका विलोम शब्द नहीं है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़े हम। प्रश्न संख्या पाँच, दिए गए वाक्य का शुद्ध रूप होगा। वाक्य क्या दिया है दोस्तों? दिए गए वाक्य का शुद्ध रूप होगा। नौकरी में परिश्रम, नौकरी में से परिश्रम करना ही पड़ता है। वाक्य दिया है नौकरी में से परिश्रम करना ही पड़ता है। अब इसका शुद्ध रूप के लिए ऑप्शन क्या क्या दिया है? ऑप्शन नंबर ए, नौकरी के लिए परिश्रम करना ही पड़ता है। ऑप्शन बी, परिश्रम का नौकरी करना पड़ता है। ऑप्शन सी, नौकरी परिश्रम करना पड़ता है। या ऑप्शन डी, नौकरी की परिश्रम करना ही पड़ता है। ठीक है दोस्तों, इसका सही उत्तर हो जाएगा option number A, option number A, नौकरी के लिए परिश्रम ही करना पड़ता है। ठीक है, इस प्रकार के प्रश्न को दोस्तों एक बार शांत मन से ध्यान से पढ़ेंगे, ऑप्शन पढ़ते ही उत्तर अपने आप मिल जाता है। अन्य विकल्प परिश्रम का नौकरी नौकरी करना पड़ता है, नौकरी परिश्रम करना पड़ता है, यह सब पढ़ते ही गलत वाक्य लग रहा है। इसमें कुछ ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, बस शांत मन से आप पढ़ें। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा शुद्ध रूप, नौकरी के लिए परिश्रम करना ही पड़ता है, ऑप्शन ए। अगले प्रश्न, प्रश्न संख्या छः पे हम देखें तो निम्नलिखित में से कौन सा एक विलोम युग्म सही नहीं है? ऑप्शन ए उग्र सौम्य, ऑप्शन बी तम ज्योति, ऑप्शन सी कटु मधु या ऑप्शन डी गरल मरण। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी गरल मरण। गरल शब्द का अर्थ होता है दोस्तों विष। गरल का अर्थ होता है विष और मरण का मृत्यु।
मरण का अर्थ होता है मृत्यु। ठीक है दोस्तों, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, गरल मरण। यह विलोम एक दूसरे के विलोम नहीं है। अन्य सभी विकल्प एक दूसरे के विलोम शब्द हैं। उग्र का विलोम सौम्य होता है, तम का ज्योति होता है, कटु का मधु होता है, लेकिन गरल मरण, गरल का अर्थ विष होता है और मरण का अर्थ मृत्यु। अगले प्रश्न की तरफ बढ़े हम। प्रश्न संख्या सात, दिए गए वाक्यों में शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। दिए गए वाक्य में शुद्ध वाक्य चयन करना है। ऑप्शन में वाक्य दे दिए गए हैं। ए, रोशन खेलता है, बी, खेलता है रोशन, सी, नहीं खेलता है रोशन, या डी, खेलता नहीं है मोहन। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा रोशन खेलता है, ऑप्शन नंबर ए, रोशन खेलता है। यह वाक्य संरचना की दृष्टि से और क्रम की दृष्टि से शुद्ध है। ठीक है दोस्तों, किसी भी वाक्य में आप जैसा कि जानते होंगे, पढ़े हैं, उद्देश्य और विधेय होते हैं। वाक्य में जिसके विषय में कहा जाता है उसे उद्देश्य कहते हैं और उद्देश्य के विषय में जो कहा जाए उसे विधेय कहते हैं। इस तरह से देखें हम तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, रोशन खेलता है। अन्य सभी विकल्प गलत हैं। प्रश्न संख्या आठ, आठवां प्रश्न देखें हम। मैं प्रेमचंद की एक कहानी रिक्त स्थान भविष्य काल की दृष्टि से स्थान के लिए उचित शब्द है। ठीक है, मैं प्रेमचंद की एक कहानी, इसको भविष्य काल की दृष्टि से वाक्य बनाना है। अब ऑप्शन में देखें क्या ऑप्शन है कि जिसे यहाँ रिक्त स्थान पे भरने पे भविष्य काल की बन जाएगा। ए, पढ़ूंगा, मैं प्रेमचंद की एक कहानी पढ़ूंगा। ऑप्शन बी, पढ़ रहा हूँ, यह तो वर्तमान हो गया। ऑप्शन सी, पढ़ चुका हूँ, या ऑप्शन डी, पढ़ता था। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पढ़ूंगा। ऑप्शन नंबर ए, पढ़ूंगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़े हम। प्रश्न नौ, निम्नांकित में अशुद्ध शब्द है। अशुद्ध शब्द का चयन करना है। ऑप्शन नंबर ए द्रष्टव्य, ऑप्शन बी अतिशयोक्ति, ऑप्शन सी उच्छृंखल, या ऑप्शन डी गत्यवरोध। दोस्तों इसमें सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी उच्छृंखल। दिए गए विकल्पों में उच्छृंखल शब्द अशुद्ध है। उच्छृंखल शब्द शब्द का शुद्ध रूप हो जाएगा इस प्रकार।
खल। ठीक है दोस्तों, यह शुद्ध रूप हुआ, आधा च इसमें यहाँ लगेगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़े हम। इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, यह अशुद्ध लिखा है, इसका शुद्ध रूप ये होगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़े हम। प्रश्न दस, मुझे रिक्त स्थान रुपए उधार चाहिए, और ऑप्शन के ध्यान में रखते हुए इसमें रिक्त स्थान को भरना है। मुझे रुपए उधार चाहिए, रिक्त स्थान के लिए उचित संख्यावाचक विशेषण है। संख्यावाचक ऑप्शन नंबर ए पुराने, ऑप्शन बी पच्चीस, ऑप्शन सी भारी या ऑप्शन डी दो मीटर। दोस्तों यह तो स्पष्ट पता चल जा रहा है, देखते ही इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पच्चीस। मुझे पच्चीस रुपये उधार चाहिए, पच्चीस संख्यावाचक विशेषण है। ऐसे शब्द जो विशेषण के रूप में किसी भी संज्ञा और सर्वनाम का बोध कराते हैं, उन शब्दों को संख्यावाचक विशेषण के अंतर्गत रखा गया है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़े दोस्तों। प्रश्न संख्या ग्यारह। ग्यारह प्रश्न कहता है हमारा, विश्वासघाती मित्र के अर्थ में निम्न में से किस मुहावरे का प्रयोग होता है? ऑप्शन ए कूप मंडूक, ऑप्शन बी औंधी खोपड़ी, ऑप्शन सी काठ का उल्लू या ऑप्शन डी आस्तीन का सांप। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आस्तीन का सांप। विश्वासघाती मित्र के अर्थ में आस्तीन का सांप मुहावरे का प्रयोग होता है। इसे भी वाक्य प्रयोग करके हम लोग देख लें। तो दोस्तों, दोस्त राम मेरे साथ रहकर भी पीछे मेरी बुराइयां करता था, मेरे को तो बाद में पता चला कि वह तो आस्तीन का सांप है। ठीक है, राम नाम का एक दोस्त था जो कि ऐसे वाक्य में प्रयोग कर रहे हैं हम लोग। राम रमेश कुछ भी रख लें, जैसे रमेश रमेश मेरे साथ रह कर भी मेरे पीछे मेरी बुराइयां करता था और मेरे को बाद में पता चला कि वह तो आस्तीन का सांप है। दोस्तों इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आस्तीन का सांप। बारहवें प्रश्न की तरफ बढ़े हम। जो बहुत बातें करता हो उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए वचनीय, ऑप्शन बी बहुज्ञ, ऑप्शन सी बातूनी या ऑप्शन डी बुभुक्षा। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बातूनी। जो बहुत बातें करता है उसे बातूनी कहते हैं। ठीक है दोस्तों, अगले प्रश्न की तरफ बढ़े हम।
अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या तेरह। इधर अन्य विकल्पों को हम लोग भी देख लेते हैं। ऑप्शन नंबर ए, वचनीय का अर्थ होता है जिसके संबंध में निंदा की गई हो, या बहुज्ञ का बहुत सी बातों का ज्ञान रखने वाला बहुज्ञ कहलाता है, खाने की इच्छा रखने वाला बुभुक्षा कहलाता है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, जैसा कि हमने देख लिया, ऑप्शन नंबर सी बातूनी। अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या तेरह, निम्नलिखित पर्यायवाची युग्म में कौन सा युग्म सही है? ऑप्शन ए पटु, प्रवीण, कुशल, विहग। ऑप्शन बी विनीत, शिष्ट, विनयी, नायाब। ऑप्शन सी मोदनी, क्षिति, मही, देव। या ऑप्शन डी सलभ, भुनगा, भिनगा, पतिंगा। निम्नलिखित पर्यायवाची युग्म में कौन सा युग्म सही है? इनमें देखना है कौन सा युग्म सारे पर्यायवाची के सही हैं। इसका दोस्तों सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सलभ, भुनगा, भिनगा, पतिंगा। ठीक है दोस्तों, सलभ, भुनगा, भिनगा, पतिंगा यह सब टिड्डा के पर्यायवाची हैं। यह सब टिड्डा के पर्यायवाची हैं। यह सब सभी टिड्डा के पर्यायवाची हैं। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़े हम। प्रश्न संख्या चौदह दोस्तों कहता है कुल पुलीन तीर पर्याय हैं। ऑप्शन ए किरण के, ऑप्शन बी छोर के, या ऑप्शन सी बाण के, ऑप्शन डी तट के। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कुल पुलीन तीर पर्याय तट के होते हैं। ठीक है दोस्तों, तट का अर्थ होता है नदी, झील, जलाशय या समुद्र का किनारा। झील, नदी या समुद्र तट का किनारा, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगले प्रश्न की तरफ बढ़े हम। प्रश्न पंद्रह, जिसकी गणना न हो सके के लिए सार्थक शब्द है। जिसकी गणना न हो सके के लिए सार्थक शब्द बताना है। ऑप्शन नंबर ए अपार, ऑप्शन नंबर बी अपरिमित, ऑप्शन सी अनंत या ऑप्शन डी अगणनीय। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा option number D, option number D अगणनीय। सही उत्तर है अगणनीय। जिसकी गणना न हो सके के लिए सार्थक शब्द अगणनीय होता है। अगणनीय का अर्थ जो गिना न जाए, जो गिना न जाए।
ठीक, अगले प्रश्न की तरफ बढ़े हम। प्रश्न संख्या सोलह, मौखिक शब्द का विलोम या विपरीतार्थक शब्द है। ऑप्शन ए लिखित, ऑप्शन बी कथित, ऑप्शन सी पठित या ऑप्शन डी अलिखित। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए लिखित। मौखिक शब्द का पर्याय हो या विपरीतार्थक, सॉरी दोस्तों विलोम शब्द होता है लिखित। मौखिक का विलोम शब्द लिखित होता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़े हम। प्रश्न सत्रह, हुलिया तंग होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? ऑप्शन ए कमजोर होना, ऑप्शन बी लज्जित होना, ऑप्शन सी अपमान होना या ऑप्शन डी परेशान होना। दोस्तों हुलिया तंग होना मुहावरे का सही उत्तर है परेशान होना, ऑप्शन नंबर डी। हुलिया तंग होना मुहावरे का सही अर्थ है परेशान होना। इसे वाक्य प्रयोग करके देखें हम तो इस नालायक लड़के के मारे हमारा हुलिया तंग हो गया है। इस नालायक लड़के के मारे हमारा हुलिया तंग हो गया, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी परेशान होना। अगले प्रश्न, प्रश्न अट्ठारह को देखें हम। अनिल शब्द का पर्यायवाची शब्द चुनना है। अनिल शब्द का पर्यायवाची शब्द चुने। ऑप्शन ए अनल, ऑप्शन बी पवन, ऑप्शन सी पावक या ऑप्शन डी अनेक। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा पवन। अनिल का सही पर्यायवाची है पवन, ऑप्शन नंबर बी। अनिल के अन्य पर्यायवाची शब्द अनिल, पवमान, प्रभंजन, प्रवात, समीरण, बयार, पवन, वायु, हवा, समीर इत्यादि। ठीक है दोस्तों, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। उन्नीसवें प्रश्न की तरफ बढ़े हम। भेद छिपाने के अर्थ में निम्न में से किस मुहावरे का प्रयोग होता है? भेद छिपाने के अर्थ में निम्न में से किस मुहावरे का प्रयोग होता है? ऑप्शन ए अंधा बनाना, ऑप्शन बी अपना उल्लू सीधा करना, ऑप्शन सी अंटी मारना या ऑप्शन डी अंधेरे में रखना। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अंधेरे में रखना। अंधेरे में रखना। भेद छिपाने के अर्थ में मुहावरा प्रयोग होता है अंधेरे में रखना, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
अगले प्रश्न की तरफ बढ़े हम और आज के लास्ट प्रश्न को। शिव के उपासक के लिए सार्थक शब्द है। शिव के उपासक के लिए सार्थक शब्द है। Option number A Vaishnav, option B Shaiva, option C भक्त या ऑप्शन डी शाक्त। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी शैव। शिव के उपासक के लिए सार्थक शब्द शैव होता है। तो इसी तरह दोस्तों आज के 20 महत्वपूर्ण प्रश्न पूरे हुए। इन 20 प्रश्न में आप अपने स्कोर अवश्य कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।